हाय गाइस आज हम लोग 2022 में आई हुई नेटफ्लिक्स की horror series All of Us Are Dead के बारे में यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। इस सीरीज़ की IMDb rating 7.5 out of 10 है। ये रॉटन टोमेटो पे 89 परसेंट फ्रेश है और ये जो सीरीज़ है, ये बेसिकली एक ही सीज़न अभी तक आया है। अगला सीज़न आने का स्पेकुलेशन है 2025 में। ऑल्सो ये वाली जो सीरीज़ है, ये ज़ॉम्बी अपोकलिप्स वाले इवेंट्स पे बेस्ड है। हमारे यहाँ पे सीरीज़ की शुरुआत होती है और हमें एक छत का सीन दिखाया जा रहा होता है, जहाँ पे कुछ बच्चे इकट्ठा हैं। उसमें से एक जो बच्चा होता है, उसका नाम होता है जिनसू और वो एक साइंस टीचर होता है, उसका बेटा है। और हमें मालूम चलता है कि वो जो साइंस का टीचर है, वो एक स्कूल का, हाई स्कूल का बेसिकली टीचर होता है, जिसका नाम होता है हुसान हाई स्कूल। और यहाँ पे हम ये समझ पा रहे हैं कि ये जो बच्चा है, इसको बाकी सारे लोग वहाँ पे जो है, वो उसको बुली कर रहे हैं और वो उनको यहाँ पे रिटेलिएट करके उनको फेंड ऑफ़ करने की कोशिश कर रहा होता है। उनमें से जो मेन बुलीज होते हैं, उनका नाम होता है ग्वीनाम, मनगाम, चैंगहुन और हैंगजू। मगर उसकी बिहेवियर थोड़ी सी अजीब लगती है और ये लोग अपने आप को इस बार बचाने के लिए उसको धक्का मारते हैं और वो रूफ से नीचे जाके गिर जाता है। मगर देख के मालूम चलता है कि वो छत से गिरा है, मगर तब भी वो इस फॉल को सरवाइव कर गया है, पता नहीं कैसे। जिसके बाद उसको लेके हॉस्पिटल जाते हैं। अब हमें यहाँ हॉस्पिटल में दिखाया जाता है कि इसका जो फादर है, जो साइंस टीचर है, मिस्टर ली, वो आता है हॉस्पिटल में और वो वहाँ पे जाके सीधे डॉक्टर से बात नहीं करता है, छुप के जाता है अपने बच्चे का जहाँ पे वो एडमिट हुआ है उस रूम के अंदर और वो देखता है कि उसका जो बेटा है वो बहुत ही ज़्यादा अजीब सा वायलेंट से टेंडेंसी शो कर रहा है और यहाँ मालूम चलता है कि वो अपने बेटे को दोबारा से मारने की कोशिश करता है, मगर उसका बेटा मर नहीं रहा होता। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें ह्योसान हाई स्कूल का दिखाया जाता है और यहाँ पर हम एक लड़की को देखते हैं हॉनजून, और उसको एक चूहा जो लैब में रखा हुआ होता है वो काट लेता है। अब यहाँ पे मिस्टर ली के ऑफ़िस वाला जो चूहा बेसिकली हैमस्टर उसको काट लेता है तो वो वहाँ से जाने लगती है जब मिस्टर ली वहाँ आता है, मगर मिस्टर ली उसको पकड़ के अंदर ही लॉक कर देता है क्योंकि उसको स्पेकुलेशन हो गया होता है कि उस इन्फेक्टेड चूहे ने उसको काटा है और अब वो जो इन्फेक्शन है उसमें बढ़ रहा है और वो नहीं चाहता कि ये जो वायरस है ये इसका आउटब्रेक हो जाए। मगर हमें दिखाया जाता है कि हॉनजुन जो है वो किसी तरह से अगले दिन एस्केप कर जाती है वहाँ पे उसको जहाँ बांधा होता है वहाँ से और एक क्लासरूम में आती है और वो उसी टीचर के क्लासरूम में आती है जो टीचर उसको ढूंढ रही होती है एक दिन से। अब यहाँ पे वो पूरी तरह से वायरस से इन्फेक्टेड हो गई होती है और इसके होने की वजह से वहाँ पे जो एपिडेमिक होता है उसकी शुरुआत हो जाती है, क्योंकि जब उसको स्कूल के इन्फर्मरी में लेके जाया जाता है तो वहाँ पे वहाँ की जो नर्स होती है उसको वो काट भी लेती है और वहाँ पे जो एक और उसकी क्लासमेट होती है ओंजो नाम से उसको वो खरोच मार देती है। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे उस लड़की को हॉस्पिटल भेज दिया जाता है क्योंकि यहाँ पे सिचुएशन इन लोग से कंट्रोल नहीं हो रही होती और इन्हें नहीं पता होता कि उसको एग्जैक्टली हुआ क्या है।
मगर हम देख पाते हैं कि जिस नर्स को उसने बाइट करा था, अब वो इन्फेक्ट हो चुकी है और उसने यहाँ पे बाकी स्टूडेंट्स को जाके अटैक करना शुरू कर दिया है। मगर यहाँ पे हम देखते हैं कि ओंजो जो है, जिसको उसने स्क्रैच मारा था, उसके अंदर कोई भी सिम्टम्स नहीं दिखाई दे रहे होते हैं। बल्कि यहाँ पे अब आउटब्रेक जब हो गया होता है तो कैफेटेरिया में बच्चे भाग के आ रहे होते हैं क्योंकि उनके पीछे ज़ॉम्बीज होते हैं और हम देख पाते हैं कि ओंजो को यहाँ पे एक दूसरा बच्चा जो ज़ॉम्बी बन गया है, वो आके अटैक करने लगता है। अब यहाँ आगे हम देखते हैं कि मिस्टर ली को अरेस्ट कर लिया गया है क्योंकि उसी ने वायरस को बनाया था और उसको यहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर है, वो उसके चीजों को लेके, इवेंट्स को लेके क्वेश्चन करना स्टार्ट करता है। और हम देख पाते हैं कि जिस बच्ची को हॉस्पिटल भेजा गया था, वो यहाँ पे इन्फेक्शन शुरू कर देती है उस हॉस्पिटल के अंदर। तब तक पैरेलली ह्यूसन हाई स्कूल में भी बुरा हाल हुआ होता है। हम यहाँ पे चंगसांग और ओंजो को देख पाते हैं, जो वहाँ कैफेटेरिया से किसी तरह से मैनेज करते हैं निकलना और वहाँ जाके उनके कुछ क्लासमेट्स होते हैं, उनको ज्वाइन करते हैं और सारे मिलके यहाँ पे पुलिस को और अलग अलग इमरजेंसी सर्विसेज को फोन लगाने की कोशिश कर रहे होते हैं। मगर यहाँ पे पुलिस वाले फोन तो उठा लेते हैं, मगर उनकी कहानी में विश्वास नहीं कर रहे होते। तो इस चीज से अब परेशान होके ओंजो जो होती है वो फायर डिपार्टमेंट में कॉल लगाती है और वहाँ वो बोलती है कि उनके स्कूल में आग लग गई है और ऐसा होने की वजह से फायर डिपार्टमेंट से लोग निकलते हैं स्कूल के लिए। अब यहाँ हमें दिखाया जाता है कि एक टीम है आर्चरी की जो बाहर गई थी स्कूल से, वो वापस आई है तो उनका एक कोच है, उसको एक ज़ॉम्बी बाइट कर लेता है और जब वो कोच वहाँ से भागता है, वो एंड अप हो जाता है उसी कमरे में जहाँ पे बाकी सारे बच्चे हैं और यहाँ पे वो उनको झूठ बोलता है कि उसको किसी ज़ॉम्बी ने बाइट नहीं करा। मगर जल्दी हम देख पाते हैं कि इन्फेक्शन उस पर हावी होने लग गया है और उसने यहाँ पे एक बच्चे को बाइट कर लिया है। जब बच्चे वहाँ से उस रूम से बाहर निकल के भागने लगते हैं तो हम यहाँ स्पेसिफिकली एक बच्चे को देख पाते हैं जो ग्रुप से अलग हो जाता है और उसका नाम होता है सुह्योक। और अब पूरी सिचुएशन इतनी बुरी हो गई होती है कि वो सारे अब वापस भी नहीं जा सकते। सारे मिलके किसी और क्लासरूम में जाते हैं भाग के इस बार और उन्हें मालूम चलता है कि ओंजो की जो बेस्ट फ्रेंड है उसको एक ज़ॉम्बी ने काट लिया है इस बार। अब यहाँ पे वो लोग नहीं चाहते कि उनके बीच में कुछ गड़बड़ हो, इसलिए मजबूरन उसे उस विंडो से बाहर फेंक दिया जाता है उस क्लासरूम के। अब वहाँ पे क्लासरूम के बाहर वो सारे ट्रैप हो चुके होते हैं क्योंकि बाहर की तरफ सारे ज़ॉम्बीज होते हैं और दूसरी तरफ विंडोज होती हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि चोंगसान जो है उसको यहाँ एक आइडिया आता है कि वो लोग विंडो में से निकल के फायर एक्सटिंग्विशर वाली जो पाइप होती है उसका इस्तेमाल करके सेकंड फ्लोर पे जाएंगे। वो सबको नीचे भेज देता है एक एक करके और एंड में हम देखते हैं कि वो खुद ही फंस जाता है। अब हमें दिखाया जाता है कि सुयक जो है वो वहाँ पे बचा हुआ है और उसको दिखाई दे रहा होता है कि चंगसान यहाँ पे उस पाइप से लटक रहा है और दोनों यहाँ पे एक दूसरे की मदद करते हैं क्योंकि यहाँ पे चंगसान के नीचे एक और ज़ॉम्बी उसको पकड़ी हुई होती है, तो उससे उसको छुड़ाते हैं वो लोग और दोनों सेकंड फ्लोर के विंडो से अंदर जाते हैं, बाकी अपने दोस्तों को ज्वाइन करते हैं।
अब यहाँ पे इन बच्चों को नहीं पता होता, मगर दूसरी तरफ गवर्नमेंट ने यहाँ पे पूरे सिटी में इवैक्यूएशन के ऑर्डर्स जारी कर दिए होते हैं। वापस स्कूल में एक ज़ॉम्बी कमरे के अंदर आने का कोशिश कर रही होती है, मगर वो लोग उसको किसी तरह से डील करते हैं उस सिचुएशन से जिसके पहले कि वो अंदर आके उन्हें इन्फेक्ट करे बाइट करके। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि एक लड़की है जिसको एक और एक बच्चा है जिसका नाम गोंजू है, उससे बहुत ज्यादा हेट्रेड होती है और ये जो बच्चा है वो एक्चुअली में चंगसान का बेस्ट फ्रेंड होता है और वो जो लड़की है उसका नाम होता है नायान और वो यहाँ पे उसको अक्यूज करने लगती है कि गोंजू को यहाँ पे ज़ॉम्बी ने बाइट करा है। अब यहाँ पे उसको बोला जाता है चीजों को कंट्रोल में रखने के लिए कि वो जाके 10 मिनट के लिए दूसरे रूम में जाके बैठ जाए और वो यहाँ पे अपने ऊपर से सारा शक हटाने के लिए पूरा एक घंटे के लिए वहाँ बैठने को तैयार हो जाता है। अब यहाँ पे जब उसको बोला जाता है उस लड़की को कि वो जाके गोंजू से सॉरी बोले क्योंकि उसने उसको यहाँ पे गलत तरीके से अक्यूज करा था इस चीज के लिए, तो नायान को हम देखते हैं कि वो यहाँ पे जाके देख के तो लग रहा है कि उसका वुंड पोंछ रही है अपने हैंकरचीफ से, मगर हमें बाद में मालूम चलता है कि वो यहाँ पे अपना एक तरीके से स्पाइट निकाल रही होती है और उसको ज़ॉम्बी के ब्लड से इन्फेक्ट कर देती है उल्टा। और चंगसांग को यहाँ पे जबरदस्ती कि बाकी लोग इन्फेक्ट ना हो अपने बेस्ट फ्रेंड को विंडो से बाहर ल्योर करके फेंकना पड़ जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि सारे बच्चों के बीच में एक आर्ग्यूमेंट शुरू हो गई है यहाँ पे जंगसांग के इन्फेक्शन को लेके और सब यहाँ पे नयान को बेसिकली अक्यूज करने लग जाते हैं कि उसने यहाँ जानबूझ के करा है ये चीज कि उसको इन्फेक्ट करना बेसिकली। अब वो इस चीज से बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती है कि सब लोग उसको अक्यूज कर रहे हैं, तो वो उस कमरे से बाहर निकल जाती है। इसके पहले कि उस पे ज़ॉम्बीज आके उसे काट लें, उसकी जो क्लास टीचर होती है वो उसको बचा लेती है। हमें दिखाई देता है कि चंगसांग की जो मॉम है वो आती है उसके स्कूल में उसको बचाने की कोशिश करते हुए, मगर अनफॉर्चुनेटली वो खुद उनको ज़ॉम्बीज आके पकड़ के बाइट कर देते हैं। अब हम देख पाते हैं कि सारे बच्चे इतने टाइम से एक जगह कन्फाइंड स्पेस में बंद हैं, अब उन्हें नेचर कॉल और ये सब आने लगता है, तो वो लोग डिसाइड करते हैं कि जो दूसरा वाला रूम है उसको वो लोग एक कन्वर्टेबल वॉशरूम में चेंज करेंगे। यहाँ पे हम देख पाते हैं कि ओंजो को एक आइडिया आता है और वो आइडिया यही होता है क्योंकि उसको यहाँ पे उसका जो फादर है वो एक्चुअली रेस्क्यू टीम और इन सब में इतना काम करते हैं कि उसको यहाँ पे उनका देख देख के आइडिया हो जाता है कि कैसे ऐसे सिचुएशंस को सरवाइव किया जाए। तब तक हमें गुई नाम को भी दिखाया जाता है कि उस पे एक एक करके ज़ॉम्बीज आ रहे हैं अटैक करने के लिए, मगर वो उनसे एस्केप करता है किसी तरह और वो भागते भागते कैफेटेरिया से प्रिंसिपल के ऑफिस तक पहुंच जाता है। अब हमें यहाँ पुलिस स्टेशन का दिखाया जाता है जहाँ पे सारे ज़ॉम्बीज में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो हम देखते हैं कि मिस्टर ली और जो पुलिस ऑफिसर है डिटेक्टिव बेसिकली, उनको वहां से निकलना पड़ता है, मगर यहाँ पे मिस्टर ली को एक ज़ॉम्बी काट लेता है। तो वो यहाँ पे जाने से पहले डिटेक्टिव को सारा इन्फॉर्मेशन देता है अपने लैपटॉप के बारे में और वो लैपटॉप एग्जैक्टली कहाँ है उस लोकेशन के बारे में, और ये भी बताता है कि उसी लैपटॉप के एंड में वो देख पाएंगे कि इस चीज को रोकने का तरीका क्या है।
मगर हम यहाँ पे एक अजीब चीज देख पाते हैं कि मिस्टर ली जब यहाँ ज़ॉम्बी में चेंज हो जाते हैं तो बाकी जो ज़ॉम्बीज हैं वो बहुत ज्यादा वायलेंट बिहेवियर शो करते हैं, मगर मिस्टर ली को देख के लग रहा है कि वो बहुत ही ज्यादा काफी अननेचुरल तरीके से बहुत ही ज्यादा शांत हैं। अब यहाँ हम देखते हैं कि सियोहक और जंगसान यहाँ पे ट्राई कर रहे होते हैं एक और फोन लेकर आने का, जिससे कि वो वापस से पुलिस को या फिर इमरजेंसी सर्विसेज को कॉल करके वहाँ बुला सकें, मगर वहाँ पे बहुत सारे ज़ॉम्बीज आ जाते हैं और दोनों का रास्ता अलग हो जाता है जब वो उनसे भाग रहे होते हैं। तो अब यहाँ चंगसांग को देख के लग रहा है कि जब वो अपने आप को बचा के भाग रहा होता है तो वो प्रिंसिपल के ऑफिस में आ जाता है और वहाँ वो देखता है कि ग्वीनाम जो है वो यहाँ पे प्रिंसिपल को बांध रहा है और वो इस चीज को रिकॉर्ड करने लगता है और वो ये भी देखता है कि ग्वीनाम के हाथ में चाकू है और वो प्रिंसिपल को जान से मार देता है। इसके बाद चंगसांग वहाँ से भागता हुआ निकल जाता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि वो जो फोन है वो ग्वीनाम के हाथ लगे। और इस वाले एपिसोड के एंड में हम देख पाते हैं कि ग्वीनाम ने उस चाकू को चंगसांग के ऊपर फेंक दिया है। तब तक हम ये भी देखते हैं कि यहाँ पे जो ओंजू का फादर है सोजू, वो एक्चुअली में एक फायरमैन है और वो यहाँ रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए गया हुआ है एक वीआईपी के। अब हमको दिखाया जाता है हारी को, जो यहाँ पे कैप्टन होती है आर्चरी टीम की और उसके साथ उसका टीममेट होता है होयून और उनके साथ दो और स्टूडेंट्स होते हैं मिजिन और जूनो, और वो सारे मिलके यहाँ पे ढूंढ रहे होते हैं हारी के भाई को। हारी यहाँ पे अपने जो आर्चरी वाले स्किल्स हैं उसका इस्तेमाल कर रही होती है ज़ॉम्बीज से उस ग्रुप को बचाने के लिए। तब तक हमें पैरेलली दिखाया जाता है कि सोजू ने यहाँ पे जिन लोगों को रेस्क्यू करा है उनको और उसको भी सबको यहाँ क्वारंटाइन कर दिया गया है। और साथ ही साथ मालूम चलता है कि वहाँ की जो गवर्नमेंट है उन्होंने यहाँ पे मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया है, जिससे कि ये जो वायरस का इन्फेक्शन है ये और ज्यादा ना बढ़े। इतना ही नहीं करते वो लोग, बल्कि आगे जाते हैं एक स्टेप और जितना भी टेलीकम्युनिकेशन के सर्विसेज हैं, चाहे वो इंटरनेट हो, फोन हो, सब पे वो लोग बैन लगा देते हैं। वापस हम लोग यहाँ देखें तो स्कूल का दिखाया जाता है, जहाँ हमें मालूम चलता है कि एक्चुअली में गुइनाम ने जो चाकू फेंका था वो यहाँ पे चंगसांग को जाके नहीं लगा है और वो बच गया है। अब यहाँ पे दोनों लड़कों के बीच में उस फोन को लेके लड़ाई होने लग जाती है और सेल्फ डिफेंस में यहाँ पे चंगसान जो होता है वो गुइनाम के आंख में मार देता है, जिसके बाद वो उसको ज़ॉम्बीज पे फेंक देता है। और अब यहाँ पे हमें मालूम चलता है कि डिस्पाइट यहाँ ज़ॉम्बीज ने काटा है ग्वीनाम को, वो यहाँ पे उनमें टर्न नहीं होता और यहाँ पे वो भले ही खुद ज़ॉम्बी में नहीं एग्जैक्टली चेंज हुआ है, मगर अगर वो किसी को बाइट करेगा तो वो ज़ॉम्बी में जरूर चेंज हो जाएगा। और ऐसा होने के बाद हम देखते हैं कि वो वापस से चंगसान के पीछे लग चुका है। अब हमें यहाँ पे दिखाया जाता है जो बाकी बच्चे हैं वो एक ड्रोन का इस्तेमाल करते हैं जिससे वो लोग चंगसान को यहाँ पे लोकेट कर सकें स्कूल के अंदर और साथ ही साथ बाहर लोगों में जाकर किसी तरह से अपने साइड से कम्युनिकेट कर सकें कि वो लोग यहाँ पे फंसे हुए हैं। पहले वाला प्लान तो इनका काम कर जाता है चंगसान को ढूंढने का, मगर दूसरे वाले प्लान का यहाँ पे फेलियर हो जाता है जब उनके ड्रोन की बैटरी खत्म हो जाती है बीच में ही।
अब यहाँ पे हम देखते हैं कि जो गवर्नमेंट है वो ह्यूसान हाई स्कूल में जाके बच्चों को बचाने का मना कर चुकी है और रेस्क्यू नहीं करना चाहती। तो यहाँ पे सोजू जो है वो खुद के हाथ में सारा मैटर लेता है क्योंकि उसकी बेटी उसके अकॉर्डिंग अभी भी स्कूल में फंसी हुई है। और पैरेलली ह्यूसन हाई में हम बच्चों को देख पाते हैं कि वो धीरे धीरे रूफ टॉप पे जाने की कोशिश कर रहे हैं, जिससे कि वहाँ पे जो हेलीकॉप्टर्स ऊपर उड़ रहे हैं उन्हें वो वेव करके अपने तरफ अट्रैक्ट कर सकें। मगर उनका यहाँ पे प्लान फेल हो जाता है क्योंकि जहाँ जिस डायरेक्शन में वो लोग जा रहे होते हैं उसी डायरेक्शन के तरफ से बहुत सारे ज़ॉम्बीज उनकी तरफ भाग के आने लगते हैं। और इन लोग को ये भी नहीं मालूम होता कि एक्चुअली में नोयान जो है वो क्लास के स्टोर रूम में छुपी हुई है। और अभी भी हमें ये नहीं मालूम कि वो जो टीचर है जिसने यहाँ पे नयान की जान बचाई थी वो कहाँ पर है। अब यहाँ पे सियोक के यहाँ पे जान बचाने के लिए नामरा यहाँ बिट हो जाती है एक ज़ॉम्बी से, और वो ज़ॉम्बी और कोई नहीं गुइनाम होता है। मगर यहाँ पे एक और अनयूजुअल चीज ये है कि नामरा भी टर्न नहीं होती है एक ज़ॉम्बी में, वो भी देख के लग रहा है कि गुइनाम जैसे ही टर्न हुई है। और अब यहाँ पे सारे बच्चों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट होने लग जाता है सुयक के यहाँ पे अगेंस्ट, क्योंकि वो यहाँ पे नामरा के क्वारंटीन नहीं करना चाह रहा है या उसको बाहर नहीं भेजना चाह रहा है। तब तक हमें यहाँ पे हारी का भी ग्रुप दिखाया जाता है जो अपने अलग यहाँ सर्च कर रहे हैं उसके भाई के लिए। हमें यहाँ सोजू को दिखाया जाता है कि वो वहाँ से भागने की कोशिश कर रहा है और उसी के दौरान उसको गोली लग जाती है। अब यहाँ हम लोग देखते हैं कि जो जनरल है वो यहाँ पे एक टीम को भेजता है जहाँ पे वो लोग जा जा के जितने अफेक्टेड एरियाज हैं वहाँ पे बचे हुए लोगों को बाहर निकालेंगे। मगर इस चीज के रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान वहाँ पे एक सोल्जर को ज़ॉम्बी अटैक कर देता है और काट लेता है, जिसके बाद उस सोल्जर को एक गनी बैग में डाल के वापस भेज दिया जाता है। और जब ये सब चल रहा होता है तब हम सोजू को देख पाते हैं कि फाइनली पानी से वो स्विम करके किसी तरह से बाहर आ गया है, जिसके बाद उसको जो यहाँ चोट लगी होती है उसको वो थोड़ा सा हील करने के लिए, ठीक करने के लिए थोड़ा क्लीन अप करता है और फिर ह्योसन हाई के लिए निकल जाता है। अब हम लोग स्कूल का भी देख पाते हैं कि ओंजो जो है वो यहाँ पे अपने फादर से जितनी चीजें उसने अब तक समझी हैं और सीखी हैं उन सब चीजों को यहाँ वो एकदम फुल तरीके से यूटिलाइजेशन में ला रही है। और वहाँ से एस्केप प्लान बनाती है वो ये कि वो लोग उस रूम के एक दरवाजे को खोल के ज़ॉम्बीज को अंदर ल्योर करेंगे, बीच में एक दीवार खड़ी करेंगे वहाँ रखे हुए सामान का, और दूसरा वाला दरवाजा खोल के वो लोग एस्केप कर जाएंगे जब सारे ज़ॉम्बीज उस कमरे में होंगे। और यहाँ ज़ॉम्बीज को अट्रैक्ट करने के लिए वो लोग साउंड का इस्तेमाल करने वाले हैं। और यहाँ थैंकफुली ये जो प्लान होता है ये काम भी कर जाता है। मगर अनफॉर्चुनेटली जैसे ही वो लोग रूफटॉप तक पहुंचते हैं तो उन्हें मालूम चलता है कि जो दरवाजा है रूफटॉप का वो तो लॉक पड़ा है। अब यहाँ पे इन बच्चों के ग्रुप को नहीं मालूम कि छत पे ऑलरेडी एक स्कूल का बच्चा है जिसने शायद इस चीज को लॉक कर रखा है अंदर से या बाहर से, जैसे भी आप समझो। और उस बच्चे का नाम होता है जोसू, और उसे मालूम होता है कि वहाँ पे वो बच्चे नॉक कर रहे हैं तब भी वो खोलने का कोई अटेम्प्ट नहीं करता जब वहाँ हेलीकॉप्टर आती है रेस्क्यू करने के लिए। तब तक हमें ये भी दिखाई देता है कि अब उनके पीछे ज़ॉम्बीज आने लग गए हैं और यहाँ पे चंगसाक और स्योहियो कोशिश कर रहे होते हैं उनसे खुद को बचाने का, अपने दोस्तों को भी बचाने के साथ साथ। मगर हम अचानक से ये देख पाते हैं कि ग्वीनाम वहाँ पे दोबारा से आ जाता है इस इंटेंट से कि उसको चंगसांग को मारना है। अब यहाँ पे लड़ाई होने लग जाती है ग्वीनाम के साथ और हम देखते हैं कि नामरा जो है वो यहाँ पे मैनेज कर पाती है ग्वीनाम को वहाँ से उठा के फेंकने में। और जब यहाँ फाइनली हम ये देखते हैं कि किसी तरह से वो दरवाजा अपने आप खुल गया है, क्योंकि एक और स्टूडेंट है वहाँ पे जिसका हाल नामरा और ग्वीनाम जैसा ही है कि वो पूरी तरह ज़ॉम्बी में चेंज नहीं हुई है, वो आग लगा देती है कमरे में और उस फायर अलार्म की वजह से ऊपर का दरवाजा खुल जाता है। और हम देखते हैं कि वो जो लड़की है वो वहाँ से साइकिल चलाते हुए उस स्कूल से निकल भी जाती है। और दूसरी तरफ हम देख पाते हैं कि हारी का जो ग्रुप है अब उन लोग को मूव अराउंड करने में बहुत ज्यादा मुश्किल होने लग गई है, क्योंकि उनके साथ जो एक लड़का है उसको चोट लग गई है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो डिटेक्टिव है उसको रास्ते में एक और पुलिस का आदमी मिलता है और वो दोनों साथ में निकल रहे होते हैं उस लैपटॉप का इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, बताने के लिए बेसिकली। और रास्ते में उन्हें वही लड़की मिलती है जो साइकिल चलाते हुए स्कूल से निकल गई थी और वो लोग अपने बस से गलती से उसको हिट कर देते हैं। जब वो डिटेक्टिव उतरता है देखने के लिए कि क्या वो लड़की सही है या फिर वो ज़ॉम्बी तो नहीं है, तभी हम देख पाते हैं कि वहाँ पे पीछे कुछ आर्मी के लोग हैं जो उन पे गोलियां चलाने लगते हैं। जब वो लोग उनके पास आते हैं तो रियलाइज करते हैं कि वो लोग ज़ॉम्बीज नहीं है, वो लोग अभी भी ह्यूमंस हैं। तब वो लोग गोली चलाना बंद करते हैं। अब यहाँ पे हमें ये मालूम चलता है कि नायान जो है उसको यहाँ उस टीचर की बातें याद आ रही हैं और अब वो ट्रूस करना चाहती है अपने उन क्लासमेट्स के साथ। तो इस गुड जेस्चर में हम देख पाते हैं कि उसके वहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं खाने के लिए, जो यहाँ एक पार्टिसिपेशन ग्रुप होने वाला था एक्सरसाइज या एक एक्टिविटी उसके लिए इकट्ठा करी गई थी, उन्हीं चीजों को वो उठा के एक बैग में भर के ले जाने का सोच रही होती है। और यही टाइम होता है जब हमें मालूम चलता है एग्जैक्टली कि उस टीचर के साथ हुआ क्या। मगर जब वो वहां से निकल के सामान लेके जाने की कोशिश करती है तो हम देखते हैं कि ग्वीनाम वहां आता है और वो उसको मार डालता है, जिसके बाद वो रूफटॉप पर आता है दोबारा से चिंगसांग को मारने के अटेम्प्ट में और वहां आके वो उस पर अटैक करने लग जाता है। अब यहाँ हम नामरा का जो एक्चुअल स्ट्रेंथ है उस वायरस के होने की वजह से एक अजीब सा रिएक्शन हो गया है और इस वजह से नामरा को देख के लग रहा है कि उसमें बहुत ज्यादा ताकत आ गई है और ये चीज जो उसकी ताकत है वो यहाँ पे काम आती है ग्वीनाम को वहां से छत से उठा के नीचे फेंकने के लिए, जब वो चंगसान के पीछे पड़ा हुआ होता है उसको मारने के लिए। वापस हम क्वारंटीन कैंप का देखें तो वहाँ पे वहाँ जो डॉक्टर्स होते हैं उन्हें मालूम चलता है कि वो जो वायरस है वो कॉन्स्टेंटली अपने आप को इवॉल्व कर रहा है और वहाँ पे उन्हें ये चीज इसलिए मालूम चलती है कि वो जो सोल्जर था जिसको ज़ॉम्बी ने काटा था उस पे वो लोग टेस्ट रन कर रहे थे। इस वजह से हम यहाँ देख पाते हैं कि वो जो डिटेक्टिव है वो ये जो हायर अप अथॉरिटी है इनको जाके बता रहा होता है जो भी उसका कॉन्वर्सेशन मिस्टर ली के साथ हुआ है वो और लैपटॉप के बारे में। और ये सब जानने के बाद जो जनरल है वो यहाँ डिसाइड करता है कि वो एक टीम भेजने वाला है ह्योसन हाई में, जिससे कि वो लैपटॉप आ सके।
जब वहाँ हेलीकॉप्टर को भेजा जाता है तो उस हेलीकॉप्टर को मालूम चलता है कि वहाँ रूफ टॉप पे कुछ बच्चे फंसे हुए हैं, जिसके बाद एक एक बच्चे को यहाँ पे टेम्परेचर उनका स्कैन करा जाता है। ये डिटरमिन करने के लिए कि वो लोग इन्फेक्टेड तो नहीं है, लैपटॉप को ढूँढने के लिए निकल जाते हैं वो लोग कि ये होता है कि लैपटॉप का यहाँ सर्च करके डाटा ट्रांसफ़र होने के बाद वो लोग जब निकलेंगे तो बच्चों को साथ ले जाएँगे। मगर ऐसा कुछ यहाँ पे सीरीज़ ऑफ़ इवेंट हो जाता है जो हमें अभी नहीं मालूम है क्या कि यहाँ उनको ऑर्डर्स मिलते हैं। पहले तो ये होता है कि बच्चों को ले आना, मगर बाद में जब एक बच्ची ऊपर चढ़ जाती है, उसको वापस नीचे भेज दिया जाता है और ऑर्डर कर दिया जाता है कि बच्चों को वहीं छोड़ दिया जाए। यहाँ पे वो जो बच्चा छत से रेस्क्यू किया गया था, उसको वो लड़की आके काट देती है जिसको डिटेक्टिव ने अपनी गाड़ी से उड़ाया था। और यही वो इवेंट था जिसके बाद बच्चों को नहीं लाने दिया गया है वापस उस स्कूल से, क्योंकि ये दोनों बच्चे भी स्कूल यूनिफॉर्म में होते हैं और उनको ये डर है कि वो बच्चे भी इन्फेक्टेड होंगे, क्योंकि इनको जो लाया गया था, उस लड़की ने काटा था, उसके अंदर ऐसे कोई भी ज़ॉम्बी वाले सिम्टम्स नहीं थे। तो उनको ये शक है कि हो ना हो, वो बच्चे हो सकते हैं इन्फेक्टेड हो और उनमें भी सिम्टम्स शो नहीं कर रहे हैं। तब तक हम देख पाते हैं कि अभी भी बच्चे सारे छत पे हैं, बारिश शुरू हो गई है और चंगसान यहाँ नोटिस करता है कि कैसे बारिश और थंडर लाइटनिंग ज़ॉम्बीज को अफेक्ट कर रहे हैं। तो उनका जो ग्रुप होता है और साथ ही साथ हारी का जो ग्रुप होता है, वो यहाँ पे लाइटनिंग, थंडर और रेन का फ़ायदा उठाते हैं वहाँ से एस्केप करने के लिए। मगर जब वो लोग जा रहे होते हैं तो रास्ते में हम देखते हैं कि चंगसान को उसकी माँ ज़ॉम्बी बनी हुई दिख जाती है और वो बहुत बुरी तरीके से रोने लग जाता है और उसके रोने की आवाज़ ज़ॉम्बीज को अट्रैक्ट करने लगती है। मगर तब भी उसके जो दोस्त होते हैं वो उसको अपने साथ लेके ज़ॉम्बीज जो आ रहे होते हैं उनसे एस्केप कर जाते हैं। मगर देख के लग रहा है कि तब भी एक ग्रुप का कोई मेंबर है, वो अभी भी गायब हो गया है कहीं। जब वो लोग स्कूल के टेनिस कोर्ट तक पहुँचते हैं तो उन्हें मालूम चलता है कि वहाँ पे तो ज़ॉम्बीज भरे पड़े हैं और उन सबको अपनी जान बचाने के लिए वहाँ पे जो स्टोरेज रूम है उसके अंदर छुपना पड़ रहा है। दूसरी तरफ़ हम सोजो को देख पाते हैं कि उसके रास्ते में एक रुकावट आ गई है, जहाँ पे ज़ॉम्बीज आके उस पर अटैक करने लग जाते हैं जब वो ह्योसन हाई जा रहा होता है। तब तक हम यहाँ पे कैंप में देख पाते हैं कि जो जनरल है वो ऑर्डर कर देता है कि जितने भी अफेक्टेड एरिया है उस जगह के उन सबको उड़ा दिया जाए, क्योंकि उनको यहाँ पे कोई भी इस चीज का एंटीडोट नहीं मिल रहा होता। हमें अगला दिन दिखाया जाता है जहाँ पे सियूहक जो है उसको एक आइडिया आता है कि वहाँ पे जो रखे हुए सामान है उन सबका इस्तेमाल करके वो लोग एक बैरिकेड बनाएँगे, जिससे कि जो ज़ॉम्बीज है वो उन पे डायरेक्टली ना अटैक कर पाए। वो लोग ऐसा कर तो लेते हैं, बट एक बच्चा है उसको वो लोग लूज कर देते हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली वो जो दरवाजा है जो माउंटेन्स की तरफ़ खुलता है वो बाहर से लॉक्ड है। तब तक हम ये भी देख पाते हैं कि ग्वीनाम जो है वो उन्हें यहाँ पे ढूंढना चाह रहा है, क्योंकि अभी भी उसके अकॉर्डिंग चंगसांग उसके हाथ से मरा नहीं है।
मगर शायद उसके लिए थोड़ा लेट हो गया है, क्योंकि यहाँ सोजू आ जाता है और दरवाजे को अनलॉक कर देता है। अब यहाँ देख के लग रहा है कि उन्होंने जो पूरा होप लूज कर दिया था कि दरवाजा लॉक हो गया है, अब वो लोग बाहर कैसे निकलेंगे, वो वापस से आ गया है, क्योंकि यहाँ पे सोजू आ गया है अपनी बेटी के पास। अब कोई एडल्ट है उन लोग को बचाने के लिए और गाइड करने के लिए, और साथ ही साथ एक और एक फ्रेश माइंड के साथ एक नया बड़ा आदमी है जो उन्हें वहां से बाहर निकालने आया है। बेसिकली जो यहाँ गवर्नमेंट और हेल्थ डिपार्टमेंट और इमरजेंसी सर्विसेज हैं वो सब जहाँ यहाँ फेल हो गई हैं उन बच्चों के लिए आने के लिए, वहाँ ये आदमी as a ray of hope आया है इनके पास। मगर देख के लग रहा है कि हो सकता है कि उनका ये जो पूरा यहाँ पे होप है वो बहुत ही कम समय के लिए बाकी है, क्योंकि जल्द ही उन पे दोबारा से ज़ॉम्बीज आके अटैक करने लगते हैं। और अल्टीमेटली सोजू खुद को यहाँ सैक्रिफाइस कर देता है, जिससे कि वो सारे बच्चे वहां से निकल सकें। आगे हम देख पाते हैं कि ये जो बच्चे हैं वहाँ पे स्कूल का ही कंस्ट्रक्शन साइट चल रहा है, वहाँ पे वो लोग शेल्टर लेते हैं। और हम यहाँ पे ग्वीनाम को देख पाते हैं कि वो अभी भी चंगसान को ढूंढ रहा है। और यहाँ दूसरी तरफ जो जनरल है वो ऑर्डर कर देता है कि सारे मेजर पॉइंट्स जो हैं उस सिटी के, वहां पे सारे ज़ॉम्बीज को यहाँ आवाजों का इस्तेमाल करके गैदर किया जाए, जिससे कि वो चारों जगह उड़ा दी जाए। और उनमें से एक जगह जो होती है वो होती है ह्योसन हाई स्कूल। और ये सब चीजें जब हो रही होती हैं तो हम देख पाते हैं कि ग्वीनाम को फाइनली ये जो ग्रुप है और चंगसान है वो बेसिकली उसे मिल गए हैं। दोबारा से यहाँ पे चंगसान और ग्वीनाम के बीच में लड़ाई हो जाती है और अनफॉर्चुनेटली इस बार ग्वीनाम चंगसान को काट लेता है। अब यहाँ पे और ज्यादा डैमेज वो कर सके चंगसान को, यहाँ पे जो ड्रोन्स होती हैं आर्मी वाली वो आके बहुत सीरियस तरीके से आवाजें निकालने लग जाती हैं, जो यहाँ ग्वीनाम पे अफेक्ट होने लग जाता है जिसका। और सिर्फ ग्वीनाम के साथ नहीं हो रहा होता, नामरा के साथ भी हो रहा होता है। चंगसांग इस चीज का फायदा उठाता है और ग्वीनाम को वहां से धक्का दे देता है। अब यहाँ पे चंगसान को मालूम होता है कि उसको ग्वीनाम ने काट लिया है, वो बचने नहीं वाला है, तो वो अपने दोस्तों से बाकी ज़ॉम्बीज को दूर ल्योर करने के लिए चला जाता है। जब उसके दोस्त वहां से किस तरह से निकल जाते हैं तो हम देखते हैं कि चंगसान पे फिर से आगे ग्वीनाम ने अटैक कर दिया है, मगर unfortunately for Changsan not for Gwinam, दोनों ही जैसे ही बॉम्ब गिरता है उसमें मारे जाते हैं। अब हमें क्वारंटीन कैंप का दिखाया जाता है जहां वो जो जनरल है उसने ऑर्डर तो दिया था ब्लास्ट करवाने का, मगर उसका गिल्ट उसको इतना ज्यादा है कि वो खुद की जान ले लेता है। अब यहाँ पे अगला दिन दिखाया जाता है जिस दिन एक्सप्लोजन हो गया होता है उसका अगला दिन दिखाया जाता है। और हम यहाँ पे नामरा को, ओंजो को, तीनों को देखते हैं कि वो लोग वापस से उस कंस्ट्रक्शन साइट पर आए हुए हैं, क्योंकि बेसिकली ओंजो को वहां पे बिना देखे एक बार कि चंगसांग ठीक है नहीं है, मर गया, क्या हुआ उसके साथ, उसके बिना देखे उसको नहीं जाना है वहां से। और जब उन्हें फाइनली वहां कोई नहीं मिलता तो वो लोग फिर वापस आते हैं, बाकियों से मिलते हैं और निकल जाते हैं शहर की तरफ। और यहाँ से निकलने का वो लोग हेल्प लेते हैं उन रिबन्स का जो सोजू ने बांधे थे वो वहां पे उनको जब बचाने आ रहा था उस टाइम पे।
अब यहाँ पे जिन सोल्जर्स को भेजा गया था रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए, उन्हें यहाँ पे मिस्टर ली का बेटा और वाइफ मिलते हैं बंधे हुए। और हम यहाँ बच्चों को देख पाते हैं कि जब वो लोग शहर के खाली जगह पर आए हुए होते हैं, उन्हें लगता है कोई नहीं है, तो नामरा यहाँ सेंस करके बोलती है कि नहीं, यहाँ ज़ॉम्बीज हैं, बहुत सारे हैं और वो उनके तरफ ही आ रहे हैं। नामरा यहाँ पे जल्दी से हरी का जो भाई होता है वो अफेक्टेड हो जाता है तो उसको मार देती है उसकी बहन के सामने ही। और यहाँ पे नामरा को मेरा अंदर से बहुत ज्यादा अर्ज होने लग जाता है कि वो अपने फ्रेंड्स को बाइट कर ले, तो वो यहाँ पे ऐसा नहीं करना चाहती। इंस्टेड वो उनके साथ नहीं जाती है, वो अपना रास्ता बदल देती है कि वो उनके साथ अब नहीं रहेगी, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग और वैसे भी वो बहुत ज्यादा डेंजरस हो रही है। अब यहाँ पे सियोहक नोटिस करता है कि वो नहीं है तो वापस आता है उसको ढूंढने के लिए और ओंजो भी उसके साथ होती है। उन्हें वो मिलती है जब वो एक कॉर्प्स पर से, एक डेड बॉडी पर से ब्लड पी रही होती है और यहाँ पे वो ऑलमोस्ट अटैक करके बाइट करने वाली होती है ओंजो को भी, मगर किसी तरह से नामरा खुद को यहाँ पे अर्ज जो होता है उसको वो यहाँ बंद करती है, सप्रेस करती है, जिससे कि ओंजो को वो यहाँ पे बाइट ना करे और वहां से वो चली जाती है। बाद में हमें दिखाया जाता है कि वो जो बच्चे हैं फाइनली उन्हें ग्रुप ऑफ सोल्जर्स मिलता है। जो सोल्जर्स जो होते हैं वो उन्हें उन क्वारंटीन जोन में जाके ले जाते हैं जो कैंप होता है वहां पे। अब हमें यहाँ पे कुछ महीने आगे का दिखाया जाता है कि वो जो अभी भी बच्चे हैं वो वापस से उस स्कूल में आते हैं कंस्ट्रक्शन साइट वाले एरिया में और वहां से जाते हैं वो लोग स्कूल के तरफ, बेसिकली नामरा को ढूंढते हुए, क्योंकि यहाँ पे ओंजू बोलती है कि उसने स्कूल की छत पे आग जलता हुआ देखा था और उसको याद है कि नामरा ने बोला था कि वो दोबारा से चाहती है अपने दोस्तों के साथ बैठ के कैंप करने का वहाँ पे फायर के अराउंड, और हो ना हो उसको यकीन है कि वो और कोई नहीं नामरा ही है, इसलिए वो सारे जाते हैं नामरा से मिलने के लिए, क्योंकि सबको यहाँ लग रहा होता है कि डिस्पाइट नामरा के साथ जो भी हुआ है वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ अभी भी नामरा को ओ करते हैं, क्योंकि उसने अपनी यहाँ ताकत का इस्तेमाल करके उनको बहुत सारे इंस्टेंसेस में बचाया है। जब यहाँ पे वो लोग उसको बोलने लगते हैं नामरा को कि वो ठीक है, कोई बात नहीं, वो उनके साथ चले वापस, तो वो कहती है कि उसको अभी भी और भी ज़ॉम्बीज के साथ डील करना बाकी है और वो रूफ से काफी अमेजिंग तरीके से जंप मारते हुए निकलती है और यहाँ पे जो बाकी सारे बच्चे हैं वो छत पे ही खड़े होके एक उनके शक्ल पे बहुत शॉक्ड सा लुक होता है और हमें नहीं दिखाया जाता कि वो लोग क्या देख के इतना ज्यादा शॉक्ड है, पर कुछ तो शॉक होते हैं देख के। और उसी के साथ ये जो पूरा सीरीज है ये यहाँ पे एंड हो जाता है। अगर आपको इस सीरीज का रिकैप और एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.